सो गाइस, कैसे आप सभी? एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। जैसा कि हमारी सामान्य विज्ञान के 1500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज चल रही है, तो उसी में ये हमारा चौथा सेट है, यानी कि मैंने आपको तीन सेट अवेलेबल करवा दी, जिसमें हर सेट में आपको 30 क्वेश्चन मिल रहे हैं। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि आपकी सेंट्रल लेवल की एग्ज़ाम हो गई या फिर आपकी एमपी की जितनी भी एग्ज़ाम है, व्यापम के जितने भी एग्ज़ाम है, सभी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सामान्य विज्ञान की बातें हो रही है, यानी कि टेंथ लेवल तक के एग्ज़ाम की बातें हो रही है। और नॉर्मल यही साइंस पूछा जाता है अगर टेक्निकल नहीं हो तो कोई सी एग्ज़ाम। और जैसा कि सीईटी चल रहा है, सीईटी के बारे में कुछ चीज़ें चल रही है, तो वहाँ पर आपको बेनिफिट ये हो जाएगा कि यहाँ पर आपके जैसे आपने साइंस पढ़ लिया तो वो सभी एग्ज़ाम्स के लिए आपका प्रिपेयर हो जाएगा और आपको एक ही बार एग्ज़ाम में जो नंबर आएंगे वही आपको सभी एग्ज़ाम के लिए बेनिफिट रहेगा। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि आपने पश्मीना शब्द सुना होगा, बिल्कुल सुना होगा। तो ये पश्मीना क्या है, what is pashmina? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है कि सहतूत से प्राप्त रेशम, कश्मीर बकरे से प्राप्त हुआ ऊन, गायों से प्राप्त चमड़ा या फिर वस्त्र उद्योग में संश्लेषित कपड़ा। तो आपने सुना होगा एक गाना पश्मीना धागों वाला, ऐसा कुछ गाना है। तो वो जो पश्मीना है ना, वो ऊन है और ये कश्मीरी बकरे के ऊन से प्राप्त है। उसके मतलब कश्मीर का जो बकरा है उसके बाल से ये ऊन बनाया जाता है। तो ये ऊन जो है काफ़ी गर्म रहता है और काफ़ी फेमस है, पश्मीना नाम से बहुत फेमस है। अगला है कि बुनसेन बर्नर की लो का सबसे गर्म भाग कौन सा हो है? तो ये कौन सा भाग है? यहाँ पर बाह्यतम जो सबसे बाहर का जो भाग है वो सबसे गर्म भाग होता है बुनसेन बर्नर का। अगला क्वेश्चन है कि एक वक्र दर्पण का सामान्य उदाहरण है। वक्र दर्पण यानी कि कर्व्ड मिरर, ये देखिए कर्व कर्व कर्व्ड मिरर यानी कि मुड़ा हुआ, ऐसे मुड़ा हुआ, थोड़ा सा ऐसे भी मुड़ा हुआ। तो समतल दर्पण, पश्चदर्शी दर्पण, शीशा या फिर गोली दर्पण। तो जो गोली दर्पण रहता है वो वक्र दर्पण का सामान्य उदाहरण है और सबसे अच्छा उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है कि शरीर तभी संचलन कर सकेगा, यहाँ पर सकेगा जब घर्षण बल, घर्षण बल क्या होगा, लगाए बल, लगाए गए बल के बराबर होगा, लगाए गए बल से कम हो, लगाए गए बल से अधिक और शून्य हो। देखिए शरीर तभी संचलन कर सकेगा, यानी कि शरीर तभी चल सकेगा जब जो लगाया गया बल है वो घर्षण बल से कम होगा, लगाए गए बल से कम हो, नहीं नहीं सॉरी, घर्षण बल जो है वो लगाए गए बल से कम हो, यानी कि आपने जितना भी बल लगाया, जितने न्यूटन का बल लगाया है, आपने जितनी कोशिश की है आगे बढ़ने की, अगर घर्षण बल जो है वो उससे ज़्यादा है तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। या फिर किसी भी आप वस्तु को खींचते हैं तो आपको उतनी ताकत लगानी पड़ेगी जो उसके घर्षण बल से ज़्यादा हो, यानी कि आपका जो बल है वो घर्षण बल से ज़्यादा होना चाहिए, तभी वो वस्तु खिसकेगी। दूसरा उसके भार पे भी डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कि लगाए गए बल से कम होना चाहिए भैया घर्षण बल। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कितनी ध्वनि, कितनी अधिक ध्वनि होने से ध्वनि प्रदूषण होने का कारण होता है? हंड्रेड डेसिबल, पचास डेसिबल, एक सौ बीस डेसिबल, डेढ़ सौ डेसिबल। एक सौ बीस डेसिबल ध्वनि होने पर यहाँ पर आपका जो है ध्वनि प्रदूषण होने का कारण बनता है। अगला है कि वह जीव जिसमें नाभिकीय पदार्थ और कोशिका द्रव्य के बीच झिल्ली नहीं होती क्या कहलाते हैं? नाभिक, कोशिका द्रव्य और नाभिकीय पदार्थ के बीच इनके बीच झिल्ली नहीं होती, वो क्या कहलाते हैं? प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं, यूकैरियोटिक कोशिकाएं, प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स। तो ये प्रोकैरियोट्स कहलाते हैं जिनके बीच नाभिकीय पदार्थ और कोशिका द्रव्य के बीच झिल्ली नहीं होती है। अगला, गति की मूलभूत इकाई है। गति की जो मूलभूत इकाई है वो क्या है? किलोमीटर प्रति मिनट, मीटर पर सेकंड, मीटर पर मिनट, किलोमीटर प्रति आवर। यह मीटर पर सेकंड जो, जो इसकी बेसिक यूनिट है। किलोमीटर प्रति घंटा भी इसकी यूनिट है, लेकिन बेसिक यूनिट से इसको डिफाइन किया जाता है ये मीटर पर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन का परिवहन शरीर की सभी कोशिकाओं में इनके द्वारा किया जाता है। शरीर की जितनी भी कोशिकाएं हैं उनमें ऑक्सीजन लेना, ले जाने का काम कौन करती है? आरबीसी, रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएं ये शरीर में ऑक्सीजन परिवहन करती हैं। गुड़हल का प्रवर्धन इसके द्वारा आसानी से किया जाता है, किया जा सकता है विखंडन के द्वारा, मुकुलन के द्वारा, तनाकर्तन के द्वारा और बीजाणु निर्माण के द्वारा। स्टेम कटिंग याद रखना। देखिए अगर आपको कहीं पर प्रॉब्लम आती है, हिंदी में प्रॉब्लम आए, इंग्लिश देख लीजिए, कुछ चीज़ें क्या है यहाँ पर कि जो आ, कुछ चीज़ें डिफरेंट हो जाती है इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करने में। कभी-कभी हिंदी इतनी ज़्यादा हिंदी मतलब वो कितनी शुद्ध हिंदी भी समझ नहीं आती कभी-कभी, तो इसलिए आप इंग्लिश भी देख लिया करें। अगला है कि थर्मामीटर का वह हिस्सा जो पारे के, अच्छा यार भाई, पारे के स्तर को अपने आप गिरने से रोकता है। देखिए थर्मामीटर का जो वह हिस्सा जो पारे के स्तर को अपने आप गिरने से रोकता है वो क्या कहलाता है? किंक कहलाता है। तो ये पारे के स्तर को अपने आप नहीं गिरने देता, यहाँ पर आप उसमें झटका देंगे तभी वो पारा गिर पाएगा, इस तरह का होता है। तो ये किंक कहलाता है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं।
आपको पता नहीं रहता। इसके अलावा आप हमारे जो copsacademy हमारा चैनल है YouTube channel, वही Facebook Page भी है हमारा copsacademy, वहाँ पर भी आपको सारे वीडियोस मिल जाते हैं। इसके अलावा Telegram channel है जहाँ पर आपको वीडियोस मिल जाते हैं, वीडियोस की लिंक मिल जाती है, जो हम Pdf अवेलेबल करवाते हैं वो मिल जाते हैं, और बाकी अदर कुछ नोटिफिकेशन, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है जो हम यूट्यूब पर बार-बार मतलब जैसे वीडियोस तो डालते ही हैं, लेकिन वहाँ पर आपको रेगुलर इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और आप वहाँ पर क्विक रिस्पॉन्स भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Instagram पर पर्सनली फॉलो कर सकते हैं, चैट सपोर्ट मिल सकता है आपको, और वहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी वीडियो क्लिप्स डालता हूँ मेरी खुद की पर्सनल, जिनसे आपको बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट चीज़ें सीखने को मिलेगी, यानी कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट से रिलेटेड, कम्युनिकेशन स्किल से रिलेटेड, बॉडी लैंग्वेज आपको कैसी क्या रखनी चाहिए, जैसे कि मान लीजिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं आप तो आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको वहाँ पर सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। धीरे-धीरे मैं वहाँ पर वीडियो क्लिप्स अवेलेबल करवा रहा हूँ, तो मुझे आप Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, आपको सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्वेश्चन है, संश्लिष्ट तंतु जैसे रेयान, पॉलिएस्टर, नायलॉन आदि के विनिर्माण के लिए कौन से प्रारंभिक पदार्थ प्रयोग किया जाता है? प्रारंभिक पदार्थ यानी कि देखिए संश्लिष्ट तंतु जैसे रेयान, पॉलिएस्टर, नायलॉन आदि के निर्माण के लिए पेट्रोकेमिकल्स, ऑब्वियसली बात है पेट्रोकेमिकल्स का उपयोग किया जाता है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा पेट्रोकेमिकल्स। अगला है, तेज गति वाली वायु संगठित होती है, इनके द्वारा क्या होता है, तो तेज गति वाली जो, जो वायु है उसमें दबाव ज़्यादा रहता है, है ना, संगठित रहती है, मतलब जैसे संगठित का मतलब जैसे वायु हो गई तो वायु के कण दूर दूर होते हैं, है ना, उसके बाद द्रव हो गया तो द्रव के थोड़े और पास हो जाते हैं, है ना, द्रव के कण। और उसके बाद जो ठोस होता है उसके तो बिल्कुल ऐसे पास पास होते हैं, जकड़े हुए होते हैं ऐसे ना, ये ठोस हो गए। तो यहाँ पर जो तेज वायु रहती है ना वो संगठित रहती है ना, कि उसके कण जो है थोड़े पास होते हैं नॉर्मल जो नॉर्मल, अ, हवा रहती है उससे। तो उससे क्या होता है, वायु के दबाव में कमी आती है, आकाशीय विद्युत, बिजली और वज्र ध्वनि के साथ वाली आंधी और वायु के दबाव में वृद्धि। तो वायु के दबाव में इससे कमी आती है, तेज गति, गति वाली वायु संगठित होती है, उनके द्वारा क्या होता है, वायु के दबाव में कमी होती है। अगला, एक वायलिन द्वारा 512 हर्ट्ज और सात सौ अड़सठ हर्ट्ज की ध्वनि आवृत्ति के दो संगीत स्वरों का उत्पादन हो रहा है, इनमें से किसमें अधिक पिच रहेगी? पिच यानी कि उसके जो साउंड है, ये सारी चीज़ें किसमें ज़्यादा रहेगी, जिसमें ज़्यादा हर्ट्ज है, तो सात सौ अड़सठ हर्ट्ज में क्या रहेगा, ज़्यादा पिच रहेगी। अगला है कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है।
असमान आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तड़ित के, देखिए गलत की बात कर रहा है ना, यानी कि असमान आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये आपको पता है, है ना। असमान आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। दूसरा है कि तड़ित के दौरान धात्विक शीर्ष का कार के अंदर होना सुरक्षित नहीं है। अगला है कि तड़ित और गर्जना लगभग एक साथ होते हैं। और अगला है कि दो पिंडों को एक दूसरे के सापेक्ष रगड़ने से उन पर आवेश का विकास एक पिंड से दूसरे के कारण होता है। ये सारी चीज़ें सही है, लेकिन ये गलत है तड़ित के दौरान, यानी कि जो बिजली गरजती है उसके दौरान धात्विक शीर्ष का कार के अंदर होना सुरक्षित नहीं है, सुरक्षित हो सकता है। अगला है निम्नलिखित धातुओं में से सर्वश्रेष्ठ चालक का चयन करें। सर्वश्रेष्ठ चालक इनमें से कौन सा है? तो सबसे सर्वश्रेष्ठ चालक माना जाता है चांदी को। चांदी जो है विद्युत का सर्वश्रेष्ठ चालक है, बेस्ट कंडक्टर। अगला है कि हृदय ध्वनि बढ़ाने के लिए चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त की जाने वाली युक्ति कहलाती है। इसमें श्रोतिका नली और खालिस्तान होते हैं। हृदय ध्वनि बढ़ाने के लिए यानी कि उसको ज़्यादा साउंड में सुनने के लिए जो युक्ति अपनाई जाती है वो उसको क्या कहते हैं? स्टेथोस्कोप कहा जाता है, बिल्कुल। और इसमें श्रोतिका नली और क्या होता है? चेस्ट पीस होता है। वो एक लगाते हैं ना, हमारी छाती पर लगाते हैं और पीठ पर लगाते सुनते हैं वो, तो उसको चेस्ट पीस बोला जाता है। अगला है कि वह परिघटना जिससे हम अपने आसपास की विभिन्न वस्तुओं को देख सकते हैं उसको क्या कहा जाता है? उसको नियमित परावर्तन कहा जाता है। देखिए कोई भी वस्तु है, अगर वो मान लीजिए कमरा है, यहाँ पर एक बहुत सारी वस्तुएँ रखी हुई है, इस कमरे में अंधेरा है, तो अंधेरे में क्या होता है, हमें वस्तुएँ नहीं दिखती। जब वहाँ पर लाइट आती है, है ना, हम प्रकाश ले जाते हैं, तो क्या होता है, वो प्रकाश जो है, मान लीजिए ये वस्तु है, ये वस्तु है, ये वस्तु है और यहाँ पर प्रकाश है और यहाँ पर हम खड़े हुए हैं, तो यहाँ से ये प्रकाश इस वस्तु पर जाएगा और इससे टकराकर हमारी आंखों में आएगा, तो हमें वो वस्तु दिखाई देगी। अब वो वस्तु का रंगीन दिखाई का दिखाई देने का क्या कारण है, ये भी आप यहाँ पर समझ लीजिए। देखिए रंगीन दिखाई देने का कारण ये है कि प्रकाश में सात रंग होते हैं। अब सात रंग में से क्या होता है, वस्तु जिस रंग की होती है उस रंग के प्रकाश को परावर्तित कर देती है और बाकी जितने रंग हैं उनको अवशोषित कर लेती है। तो वो जिस रंग के प्रकाश को परावर्तित करती है, रिफ्लेक्ट करती है, वो उसी रंग के दिखाई देती है। तो ये आपको बहुत ज़रूरी समझ लेना कि वस्तु रंगीन क्यों दिखाई देती है। ऐसा क्वेश्चन आया है तो इसमें आपको कि जिस रंग को वस्तु परावर्तित कर देती है, जिस रंग के प्रकाश को परावर्तित कर देती है, वस्तु उसी रंग के दिखाई देती है।
अगला क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला में लापता कड़ी डालें, है ना। तो यहाँ पर खाद्य श्रृंखला दी हुई है, इसमें लापता क्या है? खाद्य श्रृंखला है घास, मेंढक, सांप और गरुड़। देखिए घास के बाद यहाँ पर ये दिया हुआ है जो कि लापता है, उसके बाद मेंढक है, उसके बाद सांप है, उसके बाद गरुड़ है। तो घास को कौन खाता है, उसको कौन खाता है, उसको कौन खाता है, उसको कौन खाता है? तो घास को क्या सूर्य खाता है, गिलहरी खाती है, शेर खाते हैं, कीट खाते हैं। तो घास को कौन खाता है? कीट खाते हैं। हालांकि गिलहरी भी खाती है, बट यहाँ पर जो खाद्य श्रृंखला है उसके हिसाब से कि कोई से भी कीट खाते हैं घास को, उन कीटों को मेंढक खाती है, उनको सांप, फिर गरुड़ खा जाते हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा कीट। नीचे सूचीबद्ध उपकरणों में से कौन विद्युत चुंबक का प्रयोग नहीं करता? खिलौने, इलेक्ट्रिक बल्ब, बेल यानी कि बिजली घंटी, वॉशिंग मशीन और रूम हीटर। तो इनमें से कौन है जो विद्युत चुंबक का प्रयोग नहीं करता? तो जो रूम हीटर है वो विद्युत चुंबक का प्रयोग नहीं करता। बाकी वॉशिंग मशीन में विद्युत चुंबक रहती है, क्योंकि मशीन जो चलती है वो विद्युत चुंबक के कारण ही चलती है। बिजली घंटी में भी रहती चुंबक, खिलौनों में भी अगर मशीन लगी हुई है तो मतलब विद्युत चुंबक है वहाँ पर। वे पशु जिनमें जलवाहिका तंत्र होता है कहलाते हैं वाटर वेस्कुलर सिस्टम। मछलियों में स्पंज और हाइड्रा क्या कहलाते हैं? वो मछलियाँ कहलाती हैं, स्पंज हाइड्रा कहलाते हैं, वेल कहलाते हैं, डॉल्फिन। तो वो जो पशु हैं वो स्पंज और हाइड्रा कहलाते हैं। अगला, हमारे देश में एक रोग उन्मूलन के लिए पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों को मौखिक बूंदें दी जाती है और यह वायरल बीमारी कौन सी है? यानी कि इनको प्रति वर्ष या फिर हर बार बूंदें दी जाती हैं, है ना। दो बूंद जिंदगी के लिए सुना होगा आपने, अमिताभ बच्चन का एड आता रहता है हर बार हर कभी। तो ये दो बूंदें जिंदगी का किस लिए है, किस रोग के उन्मूलन के लिए? पोलियो के लिए उन्मूलन के लिए। पोलियो उन्मूलन भारत का शुरुआत हुई थी और अब भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया बहुत पहले से। इसके अलावा ये जो मतलब ये सिस्टम जो है वैक्सीन का जो सिस्टम रहता है वो यही रहता है। कोई सी बीमारी आती है और उस बीमारी का टीका बनाया जाता है, वैक्सीन बनाई जाती है जो कि सभी को लगाया जाता है। हमें बचपन में लगाए जाते हैं, टीके लगाए जाते हैं, हमें कहीं कहीं पर निशान रहते हैं, हाथ पर निशान रहते हैं। तो ये जो टीके हैं इनसे क्या रहता है, आप उससे हमेशा के लिए सुरक्षित हो जाते हैं। और छोटे बच्चों को तरह तरह के अलग अलग टीके लगाए जाते हैं। अगला है, दुर्लभ पशुओं की संख्या में कमी का प्रमुख कारण क्या है? जो रेयर एनिमल है ये इनकी कमी का कारण क्या है? शिकार है या फिर कुछ वृक्षों की शाखाओं का कटना जो पशुओं को आहार देती है, अधिकाधिक चराई, ओवरग्रेजिंग या फिर डिफॉरेस्ट्रेशन यानी वनोन्मूलन। तो मेन जो चीज़ है, कोई से भी पशु है जिनका जो विलुप्त तो होते जा रहे हैं, उनका विलुप्त होने का कारण क्या है? वन बच नहीं रहे तो उनको रहने की जगह नहीं मिल रही। तो मेन मुख्य कारण यही है, बाकी हंटिंग भी है, शिकार भी है, ये सारी चीज़ें हैं। सोपान पाद वाले टायर खांचेदार होते हैं, ऐसा किया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? सड़क पर बेहतर पकड़ बनाने के लिए, टायर को अच्छा दिखाने के लिए, सड़क के साथ टायर के घर्षण को कम करने के लिए और फिसलने के खतरे को बढ़ाने के लिए। तो देखिए, जब हम हमारी मोटरसाइकिल रहती है, मोटरसाइकिल में टायर घिस जाता है तो हम जैसे ब्रेक लगाते हैं वो फिर खिसलता है, थोड़े से पानी में खिसलता है, तो यानी कि घर्षण कम हो जाता है उसका। तो सड़क पर बेहतर पकड़ प्रदान करने के लिए जो है ये ग्रिप, ग्रिप प्रदान करने के लिए ये टायर खांचेदार बनाए जाते हैं। अगला है कि दादी ने क्या किया है, फलों, शक्कर, गेहूँ, खमीर को मिश्रित करके वाइन बनाई। ऐसा कभी नहीं होगा, ऐसा होता ही नहीं घरों में, है ना। ये गलत चीज़ें दी है भाई साहब ने, दादी नहीं देना था इसको, और कुछ दे देना था, है ना। हो सकता है इनका इनको घर से कोई रिलेशन नहीं हो, जिनने भी इस टाइप का क्वेश्चन बनाया है, मैंने नहीं बनाया भाई साहब। वाइन की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए वहाँ एक जार में उसे कसकर बंद कर दिया जाता है। क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? इसका कारण यह है कि ये जो नशेड़ी रहते हैं ना घर में, ये पी नहीं जाए इसको, इसलिए इसका कारण क्या है मेन, अल्कोहल के निर्माण के लिए खमीर अवायवीय श्वसन करता है, यानी कि वहाँ पर वायु की अनुपस्थिति में वो अल्कोहल का निर्माण करता है खमीर, है ना। तो कहीं से उसमें वायु नहीं जानी चाहिए, इसका रीजन है। अगला है कि विभिन्न घटक जो जेली प्रकार के पदार्थों में कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच उपस्थित रहते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कोशिका अंगक कहलाते हैं, सेल, सेल ऑर्गेनल्स कहलाते हैं ना, जो कि पदार्थों में कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच उपस्थित होते हैं। अगला है कि नीचे दिए गए विकल्पों की गैर चमकदारी वस्तु का चयन करें। सूर्य, चंद्रमा, तारे, बिजली का बल्ब। तो ये चंद्रमा है ये गैर चमकदारी है, हालाँकि बिजली का बल्ब भी गैर चमकदारी है, लेकिन यहाँ पर ओनली बल्ब कहा जाता तो वो गैर चमकदारी होता। बिजली का बल्ब यानी कि उसमें बिजली है तो वो चमकदार है, हमेशा चमकदार ही रहेगा वो, है ना। लेकिन चंद्रमा पे क्या है, अगर सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो ही वो चमकेगा, है ना। स्वयं का प्रकाश नहीं है, बल्ब के पास स्वयं का प्रकाश है भैया, उसमें बिजली गई, स्वयं का प्रकाश है वो। जीवाश्म ईंधन को जलाने से क्या होता है? Burning of fossil fuels causes, है ना। इंग्लिश भी पढ़ लिया करें, इससे आपकी क्या आती है, इंग्लिश इंप्रूव होती है, है ना। ये मत सोचिए हमें क्या मतलब इंग्लिश से, इंग्लिश बहुत ज़रूरी है आज के टाइम में।
मतलब ऐसा नहीं है कि इसके बिना काम ही नहीं चलेगा, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में आपको प्रॉब्लम आती है, है ना। हम कितना भी कर लें कि भैया नहीं हम तो मातृभाषा में बोलेंगे, मातृभाषा में, लेकिन आपको बहुत सारी चीज़ों में आप मातृभाषा में बोलिए, मातृभाषा का ही यूज़ कीजिए, लेकिन जहाँ पर कभी ज़रूरत पड़े वहाँ पर आपको इंग्लिश भी आनी चाहिए। तो इसका रीज़न क्या है? ओजोन परत का अवक्षय होता है, विश्वव्यापी तापक्रम होता है, ध्रुवीय हिमनद गलन होता है, और बी और सी। तो जीवाश्म ईंधन को जलाने से क्या होता है? विश्वव्यापी तापक्रम होता है और ध्रुवीय हिमनद गलन होता है। ओजोन परत का अवक्षय भी होता है भैया, है ना। इसमें तो तीनों हो जाएंगे। कौन सी परत हमें सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणों से बचाती है? तो मुझे नहीं पता कौन सी किरण बचाती है। आप में से किसी भी भाई बंधु को पता हो कमेंट करके बताना मुझे इस क्वेश्चन का आंसर, है ना। मांसपेशियों की नली जिसके माध्यम से संग्रहित मूत्र को शरीर से बाहर निकाला जाता है उसे क्या कहा जाता है? उसे मूत्र मार्ग कहा जाता है। मूत्र मार्ग से क्या होता है? शरीर से जो मूत्र है उसको बाहर निकाला जाता है। ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए क्या करना चाहिए? मोटर वाहनों को प्रभावशाली साइलेंसर का प्रयोग करना चाहिए, सड़कों के किनारे वृक्ष लगाना चाहिए, लाउड स्पीकरों और शोर उत्पन्न करने वाले संगीत वादकों को प्रतिबंधित करना चाहिए, और उपरोक्त सभी। तो ऑल ऑफ द अबव है, यानी कि ये सारी चीज़ें करनी चाहिए। आप भी, आपको मैं बताऊं एक एज अ ह्यूमैनिटी, है ना, एक समझदार व्यक्ति की तरह, जैसे रोड पे जा रहे हैं तो बिल्कुल नाजायज़ ही बिल्कुल हार्न बजाए जा रहे हैं, हार्न बजाए जा रहे हैं, कोई मतलब सेंस ही नहीं है जिसका, आप आगे निकल ही नहीं सकते वहाँ पर, क्या उड़ के जाओगे क्या? तो वहाँ पर हार्न बजाने का कोई रीज़न नहीं बनता है, आप इरिटेट करते हैं लोगों को। दूसरी चीज़, रोड खाली पड़ा, आप आसानी से निकल सकते हैं, तब भी हार्न बजाते हुए पी करते हुए जाना, ये भी गलत प्रभाव करता है और इससे ध्वनि प्रदूषण होता है। तो एक समझदार व्यक्ति की तरह प्रकृति प्रेमी बनिए, पर्यावरण को सुरक्षित रखिए, पेड़ पौधे लगाइए। ये सारी चीज़ें जो है ये हमारा भविष्य में बहुत सारी समस्याओं से बचा सकती हैं। थोड़ा सा अगर हम समय निकाल कर इस बारे में सोचें कि बहुत सारी समस्याएं हो रही है, जो भी मतलब अनिश्चितता हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी या गर्मी नहीं होना, बहुत कम गर्मी, बारिश तो अचानक से बहुत ज़्यादा बारिश, तो ये सारी चीज़ें जो है अनिश्चितताओं का कारण जो है ये प्रकृति का पूरी तरह जो दोहन हो रहा है उसी के कारण है। तो दोहन गलत नहीं है, लेकिन उसको चेंज, यानी कि आपने अगर एक पेड़ काटा है तो दो पेड़ लगा दीजिए, समझ रहे हो ना। चलिए, बाकी आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, Facebook Page को भी यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम के चैनल पर ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल आपको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।